Hello everyone, welcome to Knowledge Center for You. तो आज की वीडियो में हम नीरज चोपड़ा के बारे में सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखेंगे। इन्होंने हाल ही में Tokyo Olympic 2020 में मेडल जीता है, तो इसीलिए ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। यहाँ पर से आपको एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, तो बिना स्किप के आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो हम इस वीडियो में जानेंगे ये कौन सा खेल खेलते हैं, इन्होंने कौन सा मेडल जीता है, इनका जन्म कहाँ हुआ, नीरज चोपड़ा के कोच का नाम क्या है और इनके अब तक की उपलब्धियाँ। तो ये सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको इस वीडियो में देखने मिलेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, नीरज चोपड़ा कौन सा खेल खेलते हैं? ये भारतीय ट्रैक और फील्ड एथलेटिक्स स्पर्धा में भाला फेंकने वाले खिलाड़ी हैं, यानी जेवलिन थ्रो ये खेल खेलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीरज चोपड़ा का जन्म कहाँ हुआ? तो 24 दिसंबर उन्नीस सौ सत्तानवे को हरियाणा में इनका जन्म हुआ। तो आप ये भी याद रखिएगा, आपको यहाँ से भी क्वेश्चन देखने मिल सकता है एग्जाम में कि नीरज चोपड़ा कौन से गांव से हैं, तो हरियाणा से हैं ये। Next and very important question, Neeraj Chopra ने कौन सा मेडल जीता? नीरज चोपड़ा ने Tokyo Olympic 2020 में 87.58 मीटर भाला फेंककर गोल्ड मेडल जीतकर इतिहास रचा है। अंजू बॉबी जॉर्ज के बाद किसी विश्व चैंपियनशिप स्तर पर एथलेटिक्स में स्वर्ण पदक को जीतने वाले ये दूसरे भारतीय हैं। तो आप ये भी याद रखिएगा, नीरज चोपड़ा से पहले एथलेटिक्स में अंजू बॉबी जॉर्ज इन्होंने मेडल जीता था। अंजू ने 2003 में पेरिस में आयोजित विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप में लंबी कूद में कांस्य पदक जीतकर इतिहास रचा था। और अब नीरज चोपड़ा ने Tokyo Olympic 2020 का भारत का पहला गोल्ड मेडल जीता है और उसी के साथ ही जेवलिन थ्रो में भी भारत को पहला गोल्ड मेडल दिलाया है। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये, आप याद रखिएगा। इन्होंने 87.58 मीटर भाला फेंक कर Tokyo Olympic 2020 में गोल्ड मेडल जीता है। नेक्स्ट है, नीरज चोपड़ा के कोच कौन हैं? तो गैरी कैल्वर्ट ये नीरज चोपड़ा के कोच हैं। ओके, गैरी कैल्वर्ट। अब देखेंगे नीरज चोपड़ा की अब तक की उपलब्धियां। तो देखिए 2016 में बायट गोसज्ज में विश्व जूनियर चैंपियनशिप में इन्होंने 86.48 मीटर भाला फेंक कर स्वर्ण पदक अपने नाम किया था। और फिर 2016 में ही दक्षिण एशियाई खेल में उन्होंने भारतीय राष्ट्रीय रिकॉर्ड की बराबरी करते हुए 82.23 मीटर तक भाला फेंककर स्वर्ण पदक अपने नाम किया। और फिर 2016 के बाद 2017 में एशियाई एथलेटिक्स चैंपियनशिप में नीरज ने 85.23 मीटर भाला फेंक कर स्वर्ण पदक जीता। उसके बाद ऑस्ट्रेलिया के गोल्ड कोस्ट में संपन्न हुए 2018 के राष्ट्रमंडल खेलों में नीरज चोपड़ा ने 86.47 मीटर भाला फेंक कर स्वर्ण पदक जीता। और अब 2020 के Tokyo Olympic में नीरज ने 87.58 मीटर भाला फेंक कर गोल्ड मेडल अपने नाम किया। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। इस वीडियो में हमने नीरज चोपड़ा पर से जो भी एग्जाम में क्वेश्चन इंपॉर्टेंट पूछ लिए जा सकते हैं उन क्वेश्चंस को कवर किया। आई होप आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर कर लीजिए। और आपने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।